Namaskar doston, मेरा नाम है Vivek भारद्वाज। आप देख रहे हैं हमारा चैनल Unlock Tech, जहां मैं हर रोज़ मोबाइल और कंप्यूटर Technology से जुड़े हुए ढेर सारे Videos लेकर आता रहता हूं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसा आपने थंबनेल में देखा होगा, आज हम बात करने वाले हैं dukaan app के बारे में। आपकी कोई भी दुकान हो, कोरोना के टाइम में आपने देखा होगा काफ़ी सारी दुकानें, काफ़ी सारा बाज़ार जो है नीचे आ गया है। उसको ट्रेंड में करने के लिए एक बहुत अच्छी एप्लीकेशन आई है। आप देख सकते हैं dukaan app करके इसका नाम है। गूगल प्ले स्टोर पर आपको ये जो है dukaan app नाम से मिलेगी। आपने यहाँ देखा ये लिखा आ रहा है दुकान क्रिएट, इस पर हम क्लिक करेंगे। इसमें जो है आप सिर्फ मोबाइल नंबर की मदद से 30 सेकंड के अंदर अपनी दुकान को डिजिटली online कर सकते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ से इंस्टॉल करेंगे, नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पर 1 मिलियन इसके डाउनलोड्स हैं, 49 के इसको रिव्यूज़ दिए गए हैं, 4.6 इसकी रेटिंग है, काफ़ी अच्छी रेटिंग मानी जाती है। आइए हम दिखाते हैं आपको, ये आपको दिख रहा होगा यूट्यूब म्यूज़िक के पास इसका एप्लीकेशन, हम इस पर क्लिक करेंगे। पूरा तरीके से ये मेड इन इंडिया है दोस्तों, यहाँ दुकान लिखा आ रहा है, आप देख सकते हैं ट्रस्टेड बाय इतने लाख लोगों ने इस बिज़नेस को अभी तक यूज़ किया है। हमें यहाँ मोबाइल नंबर देना है और मोबाइल नंबर की मदद से हम 30 सेकंड के अंदर इस, अ, online shop को जो है ओपन करके आपको दिखाएंगे। ये देखिए हमने यहाँ नंबर दे दिया है और इस नंबर पर जो है दोस्तों अभी ओटीपी आएगा। ओटीपी रजिस्टर करते ही जो है यहाँ हमसे हमारी दुकान का अकेला जो है सिर्फ नाम पूछा जाएगा। तो आप लोगों की दुकान का जो भी नाम होगा उसको आप यहाँ पर जो है डालेंगे। ओके, यहाँ पर ये ओटीपी आ गया है। यहाँ बिजनेस नाम लिखना है, हम यहाँ लिख देते हैं हमारी शॉप, ये मैंने नाम दे दिया है। दोस्तों नीचे बिजनेस कैटेगरी आ रहा है। बिजनेस कैटेगरी में आप देख सकते हैं किराना, fashion, home decoration, mobile, fruits, restaurants, बहुत सारे यहाँ पर अलग-अलग कैटेगरीज हैं। अगर आपकी कैटेगरी इन के अंदर भी नहीं है तो आप नीचे my business category is not listed पर जाकर जो है, आ, क्लिक कर सकते हैं। हाल फिलहाल हम यहाँ पर लेंगे mobile, computer and other accessories करके और हम फिनिश बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही दोस्तों हम फिनिश करेंगे, यहाँ कॉन्ग्रेचुलेशंस का मैसेज आ गया है और आपकी दुकान डिजिटल जो है स्टोर online ओपन हो गई है। दोस्तों नेक्स्ट प्रोसेस है, हमें यहाँ प्रोडक्ट को ऐड करना है। आप देख रहे होंगे प्रोडक्ट को ऐड करते ही हम इस दुकान को जो है व्हाट्सएप के थ्रू शेयर भी कर सकते हैं और इसका जो लिंक जनरेट होता है उसके थ्रू भी हम इसको शेयर कर सकते हैं। मैं वेब ब्राउज़र पर जाके दिखाऊंगा आपकी दुकान और आपके प्रोडक्ट किस तरीके से दिखेंगे और भी इसमें क्या-क्या फीचर्स हैं, ये हम सभी इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को जो है अंत तक पूरा देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। हम ऐड प्रोडक्ट पर जाएंगे।
ऐड प्रोडक्ट पर जाने के बाद हमें प्रोडक्ट का नाम देना है। दोस्तों जिस प्रोडक्ट का आप यहाँ नाम देने वाले हैं वो नाम यहाँ सजेशन के तौर पर भी आता है। हम दिखा देते हैं आपको। हम जो भी नाम लिखेंगे वो यहाँ सजेशन के तौर पे आता है। अगर आपको यहाँ से आपका सजेशन मिल रहा है तो आप उस पर क्लिक कर सकते हैं। बाकी जो है हम यहाँ पर आ, क्लिक करने के बाद कंटिन्यू करेंगे। नीचे हमें कैटेगरी लिखना है, प्रोडक्ट की क्या कैटेगरी है। प्रोडक्ट की कैटेगरी में हम एसेसरीज़ लिख देते हैं। ये हमने जो है एसेसरीज़ लिख दिया है। और यहाँ दोस्तों ऊपर प्रोडक्ट की इमेज हम लगा सकते हैं। आप देख पा रहे होंगे अप टू एट लिखा आ रहा है। हम यहाँ पर आठ इमेजेस उस प्रोडक्ट की लगा सकते हैं अलग अलग एंगल से। चलिए हम यहाँ पर इमेज भी जो है ले लेते हैं गैलरी में जाकर। ये हम यहाँ से डिवाइस को अलाउ करेंगे और हमें जो है यहाँ जाने के बाद ये हम प्रोडक्ट की इमेजेस को लेने के बाद हमने यहाँ से इसको डन कर दिया है। डन करने के बाद यहाँ इमेजेस आ गई हैं। आप दोस्तों इसका एमआरपी सेट कर सकते हैं, जो इसका एमआरपी है वो लिख सकते हैं। आप जिस भी सेलिंग प्राइस पर इसको बेचना चाहते हैं, जैसे मान लीजिए हम 900 लिख देते हैं, आप देख सकते हैं यहाँ टेन परसेंट का डिस्काउंट आ गया है। हम 950 कर देते हैं या पाँच परसेंट का डिस्काउंट आ गया है। आप क्वांटिटी लिख सकते हैं, कितनी क्वांटिटी में ये अवेलेबल है आपकी दुकान पर। हम चलिए दस कर देते हैं। आप यहाँ पर कुछ प्रोडक्ट की डिटेल लिखना चाहें तो वह भी लिख सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ एड एड वेरिएंट भी कर सकते हैं। अगर जैसे आप कोई कपड़े या शूज़ वगैरह जो भी बेचते हैं उसके अकॉर्डिंग यहाँ साइज़ सेलेक्ट कर सकते हैं, कलर सेलेक्ट कर सकते हैं। देन इसके बाद आप सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर सकते हैं। चलिए दोस्तों हमने ये प्रोडक्ट को जोड़ लिया है। अब हम ऐड प्रोडक्ट पर क्लिक करने वाले हैं। ऐड प्रोडक्ट हो गया है, देखिए प्रोडक्ट सक्सेसफुली एडेड। आप अगर अनदर ऐड करना चाहते हैं तो अनदर पर जाएंगे और यहाँ से और प्रोडक्ट्स को भी ऐड करेंगे। देखिए दोस्तों ऐड हो चुका है प्रोडक्ट। आप व्यू करना चाहें प्रोडक्ट को, आप शेयर करना चाहें, यहाँ व्हाट्सएप शेयर का ऑप्शन आता है। जैसे ही आप व्हाट्सएप पर क्लिक करेंगे ये यहाँ से जो है शेयर हो जाएगा। अभी मैं नीचे आपको और ऑप्शंस दिखाता हूँ। होम के बाद आपको दिख रहा होगा ऑर्डर्स का ऑप्शन। यहाँ पर आपको आपकी दुकान के ऑर्डर्स दिखेंगे। उससे पहले मैं आपको इसका व्यू लेकर चलता हूँ। हम व्यू प्रोडक्ट पर जाएंगे और यहाँ पर हम क्रोम ब्राउज़र सेलेक्ट करेंगे। देखिए दोस्तों जब आप शेयर करेंगे तो इस तरीके से कुछ आपकी दुकान जो है वेब ब्राउज़र पर शो होगी। ये देख सकते हैं माय दुकान लिखा हुआ है, शॉप का नाम नीचे आ रहा है। ये आप देख सकते हैं जो प्रोडक्ट की फ़ोटो हमने लगाई थी, ऊपर लिखा है पाँच परसेंट का ऑफ है। ये हमने फ़ोटो जो खींची हुई थी ये आप देख सकते हैं। लिखा आ रहा है दस पीसेस हमारे पास इन ईयरबड्स के हैं, नौ सौ पचास रुपये में ये बेचा जा रहा है। दस इसकी हज़ार इसकी एम आर पी है। आप पचास रुपये यहाँ से सेव कर सकते हैं। आप चैट में तस्वीर कर सकते हैं। यहाँ से स्टोर की डिटेल लेंगे, स्टोर में लिखा हुआ है हमारी शॉप, ये हमने नाम दिया है। यहाँ पर free delivery, buyer protection, customer support, ये सभी मैं आपको जो है पीछे चल के भी दिखाऊंगा। आप बाय नो पर क्लिक करके जो है यहाँ पर अगर आपके पास कोई कूपन है या आप प्रोडक्ट को जो है कितने उससे करना चाहते हैं, अगर आप पांच प्रोडक्ट लेना चाहते हैं तो देखिए जैसा कि आपके और भी ऑनलाइन शॉपिंग्स के प्लेटफॉर्म पर होता है, नीचे आप एड्रेस देख सकते हैं और यहाँ से आप बैग को क्लियर भी कर सकते हैं। ये आपका बैग जो है क्लियर हो गया है। चलिए दोस्तों हम चलते हैं दोबारा हमारी एप्लीकेशन पे। यहाँ हम आपको दिखाएं, नीचे आप ऑर्डर्स देख रहे हैं। जैसे ही कस्टमर ऑर्डर देगा तो यहाँ पर ऑर्डर्स की लिस्ट शो होगी, ऑल ऑर्डर्स, यहाँ पर सारे आपके ऑर्डर्स आ जाएंगे। ऊपर आप कैटेगरी देख सकते हैं, जो पेंडिंग ऑर्डर्स होंगे, जो एक्सेप्टेड ऑर्डर्स होंगे, जो आप ऑर्डर्स आपने रिजेक्ट कर दिए होंगे। तो ये तीन तरह के ऑर्डर्स आपको यहाँ पर मिलेंगे। बीच में आप प्रोडक्ट्स का ऑप्शन देख सकते हैं, ये प्रोडक्ट हैं, आप अपने प्रोडक्ट को रिव्यू कर सकते हैं, आप इसमें कोई चेंज करना चाहें आप यहाँ कैटेगरीज भी चेंज कर सकते हैं। आप यहाँ पे दिखा सकते हैं, लिखा हुआ है one product listed in stock, आप इसको इनेबल कर देंगे तो यहाँ से इनेबल हो जाएगा या आउट ऑफ स्टॉक का यहाँ पर मैसेज आ जाएगा। आप ऐड न्यू कैटेगरी करके और नई कैटेगरीज को यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। जैसे हमने पहले एसेसरी करी, आप दूसरा भी कर सकते हैं। यहाँ प्रोडक्ट, प्रोडक्ट को भी आप ऐड कर सकते हैं। फिर आपको दिख रहा होगा दोस्तों मैनेज का ऑप्शन, हम मैनेज के ऑप्शन पर आएंगे। मैनेज पर आप देख सकते हैं मार्केटिंग डिज़ाइन करना, हम यहाँ क्लिक करेंगे। यहाँ देख सकते हैं आप अपना बिजनेस कार्ड बना सकते हैं। बिजनेस कार्ड पर क्लिक करके देखेंगे, ये इस तरीके से आपका जो है बिजनेस कार्ड दिखेगा। ये हमारा मोबाइल नंबर, ये हमारी शॉप का नाम जो है दिख रहा है। आप ये अलग-अलग डिज़ाइन में जो है आपके बिजनेस कार्ड्स को यहाँ पर बना सकते हैं। इसके बाद जो है दोस्तों यहाँ प्रोमो कोड बैनर बना सकते हैं। आप कोई प्रोमो कोड देना चाहते हैं अपने कस्टमर्स के लिए, कोई आप अलग से, तो यहाँ देखिए जैसे वैलेंटाइन डे, वैलेंटाइन सेल, यहाँ पर अलग-अलग टाइम पर जो सेल आती हैं उसका आप प्रोमो कोड यहाँ पर इजीली बना सकते हैं। व्हाट्सएप स्टोरीज़, व्हाट्सएप के स्टेटस पे स्टोरीज़ भी आप लगा सकते हैं आपके सेल्स की। ऑनलाइन पेमेंट आप ले सकते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट दोस्तों इसमें जो है सी ओ डी जो कोड, हम जो कैश को डिलीवर होने के बाद कैश लेते हैं हाथों में, आप यहाँ से ऑनलाइन जो है यूपीआई का और आप अलग-अलग बैंक डिटेल्स के साथ-साथ ऑनलाइन भी पेमेंट आप ले सकते हैं। उसके लिए आपको यहाँ पे एड्रेस जो है सेट करना होगा। फिर आप देख रहे हैं डिस्काउंट कूपन्स, आप डिस्काउंट कूपन्स भी बना सकते हैं। क्रिएट डिस्काउंट कूपन पर जाकर आप यूजेस पर कस्टमर लिख दें, एक यूज़र एक कस्टमर, परसेंटेज लिख सकते हैं, फ्लैट डिस्काउंट लिख सकते हैं। ये अलग-अलग डिस्काउंट आप यहाँ से बना सकते हैं। आप देख रहे हैं माय कस्टमर्स, जो आपके कस्टमर्स होंगे यहाँ लिस्ट हो जाएंगे जिन्होंने भी आज तक शॉपिंग की होगी। आप स्टोर का क्यूआर कोड जनरेट कर सकते हैं। आप एक्स्ट्रा चार्जेस को भी ख़त्म कर सकते हैं, लगा सकते हैं। जैसे देखा होगा आपने डिलीवरी चार्ज पर ऑर्डर, और एक समय के बाद आप फ्री डिलीवरी चार्ज करना चाहें तो जैसे हमने लिख दिया डिलीवरी चार्ज मान लीजिए पर ऑर्डर पचास रुपये है, fifty will be charge on other order, और फ्री डिलीवरी हम एवअप कर देते हैं कि अगर हम नौ सौ रुपये से ऊपर का सामान लेंगे तो डिलीवरी जो है फ्री होगी। इसके बाद अब आप कोई एक्स्ट्रा चार्ज क्रिएट करना चाहते हैं तो आप एक्स्ट्रा चार्ज भी जो है यहाँ से क्रिएट कर पाएंगे। आप इसको सेव कर देंगे, यहाँ से सेव हो गया है, चार्जेस अपडेट हो गए हैं आपके। इसके बाद जो है दोस्तों नीचे ये ऑप्शंस ख़त्म हो गए। अब हम आएंगे अकाउंट पर। ये आपका अकाउंट है, ये आप हमारी शॉप का नाम देख पा रहे हैं। इसके बाद रेफ़र एंड अर्न का भी एक ऑप्शन आया है, ये भी आप इसको यहाँ से रेफ़र करेंगे अपने दोस्तों को या आप और शॉपकीपर्स को, तो हर रेफ़र पर आपको जो है एक यहाँ पर क्लेम रिवॉर्ड मिलेगा। उसमें आपको सौ रुपये तक का जो है कैशबैक हर बार रेफ़र करने पर, और जब वो ग्राहक जब वो शॉपकीपर बन जाएगा, इस एप्लीकेशन का यूज़ करेगा और उसके फर्स्ट ऑर्डर के बाद जो है आपको यहाँ से क्लेम भी मिलने लगेगा। तो दोस्तों ये जब आप डाउनलोड करेंगे आप इस प्रोसेस को देख पाएंगे। आप लैंग्वेज चेंज कर सकते हैं, आप dukaan app को पीसी पर चला सकते हैं, आप व्हाट्सएप चैट सपोर्ट को यहाँ पर जो है अलाउ कर सकते हैं। नीचे आप यूट्यूब पर इस एप्लीकेशन को और देख पाएंगे। साइन आउट आप यहाँ से कर सकते हैं, आप प्राइवेसी पॉलिसीज़ को भी पढ़ सकते हैं। दोस्तों ये काफ़ी अच्छा मुझे लगा और काफ़ी अच्छी ये प्रोसेस है, बहुत सिंपल प्रोसेस है, आपको कुछ बहुत ज़्यादा यहाँ पे डेटा वगैरह देना नहीं है आपको बिल्कुल भी, और आप इजीली जो है इसको यहाँ से मैनेज कर सकते हैं। यहाँ पर किसी भी जीएसटी नंबर की या किसी भी चीज़ की आपको ज़रूरत नहीं है। मैं एक बार और दिखा देता हूँ, व्यू प्रोडक्ट पर चलकर हम क्रोम ब्राउज़र पर जाएंगे, किस तरीके से आपकी शॉप जो है आपको ऑनलाइन अवेलेबल यहाँ पर दिखेगी। जो जो हमने सेटिंग्स लगाई हैं ये आप देख सकते हैं, यहाँ लिखा आ रहा है। अब आप जो है जब बाय now पर जाएंगे, यहाँ पर वो डिलीवरी चार्जेस भी लिखे आ जाएंगे। जब आप एड्रेस सेलेक्ट करेंगे तो आपको ये देखिए डिलीवरी लिखा आ रहा है फ्री, क्योंकि हमने नौ सौ रुपये पर जो है डिलीवरी चार्ज फ्री कर दी थी। ये नौ सौ पचास का प्रोडक्ट है तो ये यहाँ पर फ्री लिखा हुआ आ रहा है। तो दोस्तों आपने देखा होगा ये कितना अच्छा एप्लीकेशन जो है बनाया गया है और आप इसका जो है अच्छे तरीके से यूज़ कर सकते हैं। इसको जो है आप यहाँ से मैनेज कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप चाहते हैं इस अकाउंट को डिलीट करना, आप इस अकाउंट को यहाँ से हटाना चाहते हैं, आप नीचे पहले ये देख लें, ऑटो डेटा बैकअप भी है, यहाँ डेटा बैकअप आपको पूरा मिलेगा। Hundred percent safe and secure है क्योंकि ये एप्लीकेशन पूरी तरीके से मेड इन इंडिया है, डिजिटल इंडिया की ओर एक और कदम है। आप ऊपर जाके एडिट बिजनेस डिटेल पर जाएंगे, हम यहाँ पर क्लिक करेंगे एडिट बिजनेस डिटेल्स। नीचे दोस्तों आप देख पा रहे होंगे यहाँ लिखा आ रहा है डिलीट माय अकाउंट. यहाँ डिलीट माय अकाउंट पर जाकर आप डिलीट माय अकाउंट पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप इसके टर्म्स को जो है I accept and want to continue पर क्लिक करेंगे। अगर आप चाहते हैं कि अब हम इस एप्लीकेशन का ज़्यादा यूज़ नहीं करना चाहते हैं, आप कंटिन्यू टू डिलीशन पर जाएंगे। यहाँ पर रीज़न मांगेगा कि आप इस अकाउंट को क्यों डिलीट करना चाहते हैं। आप यहाँ पर रीज़न देंगे और रीज़न देने के बाद जो है आप यहाँ पर मोबाइल नंबर डालकर एक ओटीपी आने के बाद यहाँ से आपका डाटा बैक डाटा बेस जो है पूरी तरीके से डिलीट भी कर दिया जाएगा। तो दोस्तों काफ़ी अच्छी एप्लीकेशन थी। मैं आशा करता हूँ आप सभी लोग जिन जिन की शॉप्स होंगी वो इसको यूज़ करेंगे और डिजिटल इंडिया की ओर ये कदम जो बढ़ाया गया है आप सभी इसमें सपोर्ट करेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मेरा नाम है Vivek Bhardwaj. Thank you.